Hello friends, welcome to Selection Helpline, a family of learning. 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो Indian Polity से हम दे रहे हैं आपको प्रत्येक वीडियो में, उसका है आज भाग 9। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं आगामी परीक्षाओं के लिए, तो सभी प्रश्नों को जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन देखिए आज का, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करती है? ये पूछा गया है कि कार्यपालिका भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में किसके अधीन रहकर कार्य करती है। ऑप्शन है न्यायपालिका, विधायिका, चुनाव आयोग, संघ लोक सेवा आयोग। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विधायिका। देखिए, भारत में संसदात्मक शासन प्रणाली अपनाई गई है और भारतीय राज्य व्यवस्था में कार्यपालिका जो है विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है, क्योंकि राजनीतिक कार्यपालिका का गठन विधायिका के सदस्यों में से, ये ध्यान देने वाली आता है, विधायिका के सदस्यों में से होता है और कार्यपालिका अर्थात मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधायिका अर्थात लोकसभा के प्रति ही उत्तरदायी होती है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, सर्वप्रथम मूल संविधान को कहाँ से प्रकाशित किया गया था? हमारा जो मूल संविधान था उसको सर्वप्रथम कहाँ से पब्लाइज किया गया था? ऑप्शन है दिल्ली, देहरादून, कोलकाता, मुंबई। इसका जो सही आंसर है वो है देहरादून से पब्लाइज किया गया था। मूल संविधान को जो प्रकाशित किया गया था वो था देहरादून। संविधान की मूल प्रति को रेखा चित्र जिन्होंने किया था उनका नाम था नंदलाल बोस। ये ध्यान देने वाली बात है, ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। मूल संविधान की जो लिखावट है यानी कि कैलीग्राफी, वो किसने की थी? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा नाम था उनका। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, प्रस्तावना का कौन सा गुण है जो यह कहता है कोई भी भारतीय किसी अन्य नागरिक का अनादर ना करे? कौन सा गुण है प्रस्तावना का ऐसा? ऑप्शन है न्याय, स्वतंत्रता, समानता, बंधुता। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बंधुता, जो किसी भी भारतीय को किसी अन्य नागरिक का अनादर नहीं करने देती। क्वेश्चन नंबर 4, नागरिकता प्रदान करने की शर्त का फैसला निम्न में से कौन करता है? ऑप्शन है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, संसद या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है संसद। संसद नागरिकता प्रदान करने की शर्त का फैसला करती है। राज्यसभा का गठन कब किया गया था? क्वेश्चन नंबर 5 है, राज्यसभा का गठन कब किया गया था? 3 अप्रैल 1951, 3 अप्रैल 1952, 23 अगस्त 1951, 26 जनवरी 1951। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2, 3 अप्रैल 1952। 23 अगस्त 1954, यहाँ ध्यान देने वाली बात है, 23 अगस्त 1954 में तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को ये काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से था। तो तेईस अगस्त उन्नीस सौ चौवन को सभापति जी ने इसको राज्यसभा घोषित किया था। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यसभा की अधिकतम संख्या 250 होगी? यह प्रावधान किस अनुच्छेद में, ये बताना है। अनुच्छेद 80, अनुच्छेद इक्यासी, अनुच्छेद तिरासी, अनुच्छेद चौरासी। तो इसका जो सही आंसर है वो है अनुच्छेद 80 और ये है अनुच्छेद 80 का एक। ये देखिए अनुच्छेद 80 में दिया गया है राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 250 होगी। इक्यासी में है लोकसभा की संरचना से संबंधित है इक्यासी, और अनुच्छेद तिरासी संसद के सदनों की अवधि से संबंधित है। अनुच्छेद चौरासी संसद सदस्यों की अर्हता यानी कि योग्यताओं से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट किसने पेश किया था? स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट किसने पेश किया था? ऑप्शन है R K Shanmukham Chetty, John Mathai, Krishnamachari, Gulzarilal Nanda. तो इसका जो सही आंसर है वो है आर के षणमुखम चेट्टी, यानी कि ऑप्शन नंबर एक। स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट पेश करने वाले थे ये। क्वेश्चन नंबर आठ, शब्द जो भारत के संविधान में उल्लिखित नहीं है। ऑप्शन है वार्षिक वित्तीय विवरण, विनियोग विधेयक, भारत की संचित निधि, बजट। यहाँ ध्यान देने बात है, नहीं है वो शब्द पूछा है, तो इसका जो सही आंसर है वो है बजट। बजट हमारे संविधान में नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, ये बताना है। ऑप्शन है H D Deve Gowda, P V Narasimha Rao, Chandrashekhar, Morarji Desai. इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, चंद्रशेखर जी। ये प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे, ये लोकसभा सदस्य थे उस टाइम। एच डी देवगौड़ा जो है कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे, ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे। पी वी नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। मोरारजी देसाई महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दस, उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति की घोषणा की गई किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में, ये बताना है। राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी। इसका जो सही आंसर है वो है नरसिम्हा राव, ऑप्शन नंबर तीन। ये देखिए 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव ने नई औद्योगिक नीति की घोषणा की। उनके द्वारा किए गए आर्थिक सुधारों में उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण और बाजारीकरण की नीति अपनाई गई थी।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन दिए हैं ए और बी। ए कथन है, भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री में निहित है। प्रधानमंत्री सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष होता है। इसमें से सही बताना है और गलत। केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों ही सही है, ना तो एक सही है और ना ही दो। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर चार, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। ये देखिए, अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होती है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। वह इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों अर्थात मंत्री परिषद के द्वारा करेगा। कैबिनेट सचिवालय प्रधानमंत्री के प्रत्यक्ष प्रभार के तहत होता है। सचिवालय का जो प्रशासनिक प्रमुख होता है वो कैबिनेट सचिव है, जो कि सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष भी होता है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, संसद के किसी सदन के सदस्य ना होने पर भी सदन की बैठक में कौन भाग ले सकता है? ऐसा व्यक्ति जो किसी भी सदन का सदस्य नहीं है परंतु सदन की बैठक में भाग ले सकता है। ऑप्शन है भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का अटॉर्नी जनरल, मुख्य चुनाव आयुक्त, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष। इसका जो सही आंसर है वो है भारत के अटॉर्नी जनरल, ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह को दो दो बार हो गया, इसका मतलब आपको एक क्वेश्चन यहाँ एक्स्ट्रा मिल रहा है। लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राष्ट्रपति, संसद और मंत्रिपरिषद। इसका जो सही आंसर है वो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ये केंद्रीय और राज्य की लोक निधि का विवरण रखता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? अर्थात गलत विकल्प चुनना है इसके संदर्भ में। लोक वित्त, लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है ये बताना है। ऑप्शन है सार्वजनिक खर्च का परीक्षण, सार्वजनिक राजस्व, वित्तीय प्रशासन, व्यावसायिक बैंकों के कार्य का निष्पादन। तो इसके अंतर्गत जो नहीं आता है वो है व्यावसायिक बैंकों का, व्यावसायिक बैंकों के कार्य का निष्पादन। यहाँ देखिए, लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसके अंतर्गत क्या क्या आता है? सार्वजनिक व्यय आता है, लोक राजस्व आता है, सार्वजनिक ऋण, वित्तीय प्रशासन और संघीय वित्त आता है। यानी कि बैंकों से संबंधित कुछ नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर चौदह, देश का कौन सा नेता नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री और बाद में रक्षा मंत्री बना था?
नेहरू जी की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री रहे और बाद में रक्षा मंत्री, उनका नाम बताना है। ऑप्शन है प्रकाश चंद्र सेठी, कैलाश नाथ काटजू, रविशंकर शुक्ला, द्वारका प्रसाद, द्वारका नाथ प्रसाद। इसका जो सही आंसर है वो है कैलाश नाथ काटजू। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद, council of scientific and industrial research C S I R का अध्यक्ष कौन है, ये बताना है। सी एस I R का अध्यक्ष गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर दो, प्रधानमंत्री होता है वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। मंत्रिपरिषद किसके रूप से, सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, ये बताना है। लोकसभा के प्रति संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत अनुच्छेद पिचहत्तर तीन के अनुसार, अनुच्छेद चौहत्तर तीन के अनुसार। ऑप्शन आपके सामने एक और दो केवल, एक दो और तीन केवल, एक तीन और चार केवल, एक दो तीन और चार। अर्थात या तो एक दो ठीक है, या एक दो तीन, या एक दो चार, या एक दो तीन चार, चारों ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है एक दो तीन, option number B. Question number सत्रह, लाभ के पद का निर्णय कौन करता है? राष्ट्रपति एवं राज्यपाल, संघीय संसद, उच्चतम न्यायालय, संघ लोक सेवा आयोग। इसका जो सही आंसर है वो है संघीय संसद। क्वेश्चन नंबर अठारह, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या होनी चाहिए। अर्थात किसी मंत्री, अर्थात मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव अगर लाया जाएगा तो लोकसभा में न्यूनतम सदस्य संख्या बतानी है, तीस, चालीस, पचास या साठ। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, पचास सदस्य संख्या होनी चाहिए, तभी मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित, निम्न में से कौन राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है? राज्यसभा का सदस्य है परंतु लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है। ऑप्शन है राज्यसभा के मनोनीत सदस्य जो क्षेत्र विशेषज्ञ हो, राज्यसभा के उपसभापति, मंत्री जो राज्यसभा का सदस्य हो, राज्यसभा में सदन का नेता। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर चार, राज्यसभा के सदन का जो नेता होता है वह लोकसभा की कार्रवाई में भी भाग ले सकता है। क्वेश्चन नंबर बीस और आज का लास्ट क्वेश्चन, राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व निम्नांकित में से किस आधार पर दिया जाता है?
ऑप्शन है प्रत्येक राज्य के लिए बराबर, उनकी जनसंख्या के अनुपात में स्थान, उनके क्षेत्रफल के अनुपात में स्थान, उनके राजस्व के अनुपात में स्थान। इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, उनकी जनसंख्या के अनुपात में स्थान। यानी कि जनसंख्या के अनुपात को देखा जाता है राज्यसभा में प्रतिनिधित्व के लिए। तो आज के सभी क्वेश्चन पूरे हो गए बीस, जो आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम ला रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ हमने चलाई है। Thank you.